हेलो एवरीवन, आज मैं आपको कुछ जो है ऐसे आपका एग्ज़ाम वेरी क्लोज है, बहुत ज़्यादा पास आ चुका है, तो मैं आपको इंपॉर्टेंट टिप्स बता देती हूँ पेपर के लिए और शॉर्ट में आपको रिवाइज़ करा देती हूँ कि क्या कौन सा वर्ड, मतलब जैसे determiners हैं या आपके डायरेक्ट इनडायरेक्ट है, तो मैं आपको ईजिली थोड़ा सा रिवाइज़ करा रही हूँ। तो इसमें देखिए पहले जो है कुछ सेंटेंसेस हैं, जैसे रूल्स बता देती हूँ थोड़े बहुत। आर्टिकल्स आते हैं, आर्टिकल्स आपको पता है ए एन दा, ए किस लिए यूज़ होगा आपको पता है, एक चीज़ के लिए। एन के लिए क्या रूल होता है, वॉवल से पहले। और कुछ वर्ड्स हैं, एक्सेप्शंस हैं, वो एक्सेप्शंस ये हैं कि अगर आवाज़ आ रही है यू की तो उससे पहले क्या लगाओगे आप, ए लगाओगे। ए, जैसे कि ए यूनिवर्सिटी, शुरू तो यू से हो रहा है, यू वॉवल है, पर उससे पहले क्या लगाओगे आप, ए, क्योंकि उसकी आवाज़ जो है यू से शुरू हो रही है, ठीक है। अगर ये कोई वर्ड है अम्ब्रेला, तो अम्ब्रेला भी यू से शुरू होता है, बट उससे उसकी आवाज़ किसकी है, आवाज़ है आ की, आ, तो उससे पहले क्या लगाओगे आप, एन, एन अम्ब्रेला, ठीक है। इसी तरह कुछ वर्ड्स और याद कर लो, जैसे ऑनेस्ट है, आवर है। ऑनेस्ट क्या है, ये किस किसकी आवाज़ दे रहा है, ओ की आवाज़ दे रहा है, तो शुरू किससे हो रहा है, एच से हो रहा है। जब आवाज़ दे रहा है वोवल की, ओ की आवाज़ दे रहा है। जब आवाज़ आए वोवल की किसी की, तो आप उससे पहले एन लगा देना बस, जैसे कि ऑनेस्ट, आवर, ऑनरेबल, ठीक है। और इसी ये वर्ड से कुछ एक्सेप्शंस हैं। अब देखो दा, दा आप लगाओगे रिवर्स के नाम से पहले, माउंटेन्स के नाम से पहले, यूनिवर्स की जितनी भी चीज़ें हैं, सन, अर्थ, इससे पहले आप क्या लगाओगे दा हमेशा। और जो है साथ में आप दा का यूज़ करोगे किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए, ठीक है ना। अगर कोई चीज़ दे रखी है, अगर वो दे रखी है सबके लिए, तो आप ए बाइसाइकिल जैसे हम बोलते हैं, मगर वो पर्टिकुलर हो जाए तो दा लिख के आना। कि अगर हम किसी पर्टिकुलर बाइसाइकिल की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे एक फिल इन द ब्लैंक में तो द का यूज़ करके आना, ठीक है। तो ये हो गया आर्टिकल्स के बारे में। अब देखो मैं कुछ और वर्ड्स बता देती हूँ, सेंटेंसेस जो इंपॉर्टेंट आते हैं। जैसे कि अगर हमारा दे रखा है सम और एनी का यूज़ हो कहीं, तो सम हमेशा S O M E some, इसका मतलब होता है हमेशा जब सेंटेंस पॉजिटिव हो, और एनी का मतलब हमेशा जब कुछ नेगेटिव में हो तो आप एनी लिखोगे, ठीक है। कहीं कोई सेंटेंस आता है तो मैं आपको बताती हूँ। अब उसके बाद देखो सेंटेंस जैसे ये ले लो आप, I asked him many questions, तो मैनी का मतलब होता है बहुत सारे, और मैनी किसके लिए आता है, काउंटेबल चीज़ों के लिए, ठीक है। और आगे but he refused to answer any, any का मतलब रिफ्यूज्ड यहाँ पे वर्ड क्या है, नेगेटिव है, तो इसका मतलब क्या लगाओगे आप, एनी, ठीक। इसी तरह से अगर हम देखें वो, अब देखो कुछ है यहाँ पे वर्ड्स अदर और अनदर, इनके बीच में कैसे डिफरेंस पता चलेगा कि कहाँ पे आपको अदर लगाना है, कहाँ पर अनदर। तो देखो अदर का मतलब सोचो आप हिंदी में अपने आप से कन्वर्ट करके सोचो, जैसे कि यह है can I have another piece of pie, क्या मुझे दूसरा पीस ऑफ पाई मिल सकता है, ठीक है ना। और अगर यहाँ पे देखो अगर ऑप्शन है, यहाँ पे अदर भी ऑप्शन है, तो can I have other piece of pie. अब इसमें क्या अनदर क्यों लगा और अदर क्यों नहीं लगा, अनदर का मतलब दूसरा मिल सकता है, तो मतलब वहाँ पे शेल्फ में जो पड़े हुए हैं उनमें से कोई दूसरा मिल सकता है, ये मतलब होता है अनदर का। और अदर का मतलब ये होता है जैसे दो चीज़ें हैं तो ये तो मैंने ले लिया, अदर मतलब दूसरा वाला जो वहाँ पीस पड़ा, दो ही चीज़ें हैं, एक मेरे पास आ गया और अदर वाला मतलब दूसरा पीस पड़ा है, ठीक है ना। तो इसको हिंदी में समझ लेना कन्वर्ट करके। नेक्स्ट देखो कुछ और सेंटेंसेस में देख लेती हूँ आपके लिए। अब इसी तरह से जो वर्ड्स आते हैं जैसे ईच और एवरी, इसके बीच में डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। सेंटेंस ज़रूर आता है, ईच और एवरी के ऊपर बेस्ड कोई सेंटेंस ज़रूर आता है, ठीक है। तो क्या कहाँ ईच लगेगा, कहाँ एवरी लगेगा। तो ईच और एवरी के बाद ये बात ध्यान रखना कि दोनों के बाद जो वर्ब होगा वो क्या होगा, हमेशा सिंगुलर होगा, ठीक है। अब जैसे कि कोई सेंटेंस है, ये देखो आप, सेंटेंस है <clears throat> each bedroom has its private bathroom. तो देखो ईच बेडरूम हैज़, हैज़ क्या है, हैज़ मतलब सिंगुलर वर्ब है, तो इससे पहले क्या लगाओगे आप, ईच लगेगा या एवरी लगेगा। अब देखो जो, क्योंकि ईच और एवरी दोनों के बाद क्या लगना है, सिंगुलर ही वर्ब आता है। अब देखो आपको इसको हिंदी में कन्वर्ट करो, ईच बेडरूम, आप इसको सेंटेंस को कैसा बोलना चाहोगे, कि तो बोलना चाहोगे कि हर बेडरूम के साथ प्राइवेट बाथरूम है, तो ईच ही तो बोलोगे, हर का मतलब क्या होता है ईच, और एवरी का मतलब सब। तो अगर एवरी के बाद क्या लगता है यहाँ पे, every bedroom has its private bathroom, तो ईच और एवरी का ऑप्शन ये देखो कि आप हिंदी में कन्वर्ट करके अपने दिमाग में लाना, ईच का मतलब हर और एवरी का मतलब सब। तो जहाँ पे आपको हर लगे कि हर आना चाहिए सेंटेंस में, वहाँ आप ईच लगाना, और जहाँ आपको लगे कि सब, सब चीज़ें है ना, और सब के साथ क्या अलग वर्ड यूज़ होता है, हम प्लूरल यूज़ करते हैं आगे का जो नाउन होगा, ठीक है। तो इसी तरह से ऐसे पहचान लेना ईच और एवरी की, पर वर्ब दोनों में सिंगुलर लगता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, फिर आते हैं हमारे और कुछ ऐसी वर्ड्स हैं जिनमें मैं आपको बता देती हूँ जिसमें थोड़ी सी कन्फ्यूज़न होती है। वो फ्यू है, फ्यू आता है जो नंबर्स के लिए होते हैं जिनको हम काउंट कर सकते हैं, ठीक है ना। जैसे she spent, अभी देखो नंबर फोर्थ सेंटेंस देखो, she spent dash money she had left on a new coat. अब देखो इसमें लिटिल तो आ नहीं सकता क्योंकि लिटिल आता है क्वांटिटी के लिए, और सम फ्यू किस लिए आएगा यहाँ पे, फिर नंबर जो हम काउंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे the few का मतलब थोड़े बहुत, अ फ्यू का मतलब बहुत कम, ठीक है ना। इसी तरह से अब ये सेंटेंस जैसे मैं आपको बता रही थी, ये कहते हैं ये नेक्स्ट फिफ्थ देखो, do dash your parents work in dash university. तो देखो बोथ आएगा ना, do both your parents, क्या तुम्हारे दोनों parents work in dash university. तो यूनिवर्सिटी में यू की आवाज़ आ रही है तो आप क्या लगाओगे, ए। स्टार्ट तो ये किससे हो रहा है, वॉवल्स हो रहा है। ऐसे ही मैं कुछ आपको सेंटेंसेस और देखते रहते हैं और रिवाइज करते हैं, ठीक है। अब हाँ आ जाओ इस पर, नाइदर और nor, neither nor either or. Neither के साथ हमेशा क्या लगेगा, नॉर, आइदर के साथ हमेशा और। Neither the web series nor, जब नॉर लिखा है तो अपने आप ही ऑटोमेटिकली नाइदर आ जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद देखो आइदर, अब देखो आ, इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा कुछ आपको नए वर्ड सीखते हैं जो आपको यूज़फुल हो सकें। हम्म। अब आ जाओ आप tenses पर, ठीक है ना। determiners में आपको अगर कोई प्रॉब्लम और लगती है तब आप मुझसे पूछ सकते हो। आप देखो इसके बाद हम आते हैं tenses पर। जो tenses में मेन बात है वो क्या है, मेन tenses की बात है सिंपल प्रेजेंट में आपको वो सेंटेंसेस होते हैं जो बिल्कुल रोज़ चल रहे होते हैं या जो कॉमन रोज़ के रोज़ होते ही हैं, ठीक है ना। जैसे कि और या वो जैसे she always go for a morning walk, वो रोज़ घूमने जाती है, तो सिंपल प्रेजेंट है। सिंपल पास्ट जो काम ख़त्म हो गया, she went for a morning walk, ख़त्म हो गया ना काम। इसी तरह से फ्यूचर वो कम आता है, शी वो होता है मतलब आगे, she will go for a morning walk, ठीक है ना। ये होता है फ्यूचर टेंस। अब देखो मेन आता है हमारा परफेक्ट टेंस। परफेक्ट टेंस को आपको क्लियर होना चाहिए। कंटिन्यूस आपको पता है कि आप प्रेजेंट कंटिन्यूस में जो काम चल रहा है, पास्ट कंटिन्यूस में जो काम ख़त्म मतलब चल रहा था पास्ट में, तो उससे पहले क्या लगता है वॉज गोइंग ऐसे करके, ठीक है ना। और जो तीसरा होता है वो होता है परफेक्ट टेंस। तो जब आपको एग्ज़ाम में मेन जो आते हैं कुछ सेंटेंसेस वो आते हैं, एक सेंटेंस ज़रूर आता है वो है पास्ट परफेक्ट और पास्ट टेंस का एक मिला जुला सेंटेंस। मैं आपको बताती हूँ कैसे। जैसे कि एक सेंटेंस होगा उसमें जो है आपको मिलेगा वर्ड, एक पास्ट वाला शब्द मिलेगा और एक मिलेगा हैड के साथ, ठीक है ना। तो देखो एग्जाम्पल के एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ ये वाला सेंटेंस, ये देखो, they dash home after they dash their work, ठीक है। अब देखो इसमें सेंटेंस में क्या लिखा है यहाँ पर, गो, तो दे वेंट होम, वो घर चले गए, दे वेंट होम, वो घर चले गए, after they had finished their work, जब उन्होंने अपना काम ख़त्म कर लिया था। अब देखो इसके अंदर क्या है, जब हमने ये देखो इस सेंटेंस के अंदर जब हमने क्या करा, एक जब हैड क्या लगेंगे, जब एक पहले काम ख़त्म हो जाता और फिर उसके बाद दूसरा काम ख़त्म होता है। मतलब ये कि देखो वो after they had finished their work, जब उन्होंने काम ख़त्म कर लिया तभी तो वो घर गए। तो जो काम पहले ख़त्म हो जाए उसके आगे तो आप लगाओगे हैड, और जो काम बाद में हो उसके उसके लिए लगाओगे सिंपल पास्ट वाला शब्द। तो ये सेंटेंस ज़रूर आता है, पक्का है, ठीक है। जैसे कि इसी तरह से ले लो, देखो दे वेंट होम, वो कब घर गए, जब उन्होंने काम ख़त्म कर लिया ना, तो इसलिए इससे पहले क्या लगाओगे आप, हैड फिनिश्ड, क्योंकि हैड किसके, हैड जब वो काम ख़त्म कर लिया फिर वो घर गए तब पास्ट वाला शब्द लग जाएगा, ठीक है। तो ये वाला सेंटेंस ज़रूर आता है इस टाइप का, एक पक्का है। इसी तरह से मैं आपको एग्जाम ये ले लेते हैं, इंपॉर्टेंट कुछ ऐसे सेंटेंसेस हैं, ये देखो जैसे ये है, by tea time our team dash had scored three hundred runs. तो इसमें हमने जो है पास्ट परफेक्ट लगेगा वो कह रहे हैं, या सिंपल पास्ट लगाओगे। तो जो काम ख़त्म नहीं हुआ, जो काम ख़त्म नहीं हुआ उसके लिए आप पास्ट परफेक्ट लगाओगे। पर पास्ट परफेक्ट का मतलब होता है कि काम ख़त्म भी नहीं हुआ, थोड़ा बहुत ख़त्म हो गया मगर चल भी रहा है। तो वो कह रहे थे ना जैसे टी टाइम तक हमारा जो उन्होंने कितना स्कोर कर लिए थे, थ्री हंड्रेड रन स्कोर कर लिए थे, तो मतलब अभी ख़त्म नहीं हुआ है मैच, है ना, ऐसे। और जैसे देखो ये the head master dash very much disappointed, तो काम ख़त्म हो गया ना, वो डिसअपॉइंटेड हो गया, तो वॉज हेड मास्टर डिसअपॉइंटेड हो गया, तो काम ख़त्म हो चुका है। अब देखो ये इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है इसी के बाद, after the guest had left I sat down and took some rest. अब देखो इसमें क्या हुआ, after the guest had left, जब गेस्ट चले गए, तो जो काम पहले हो गया उससे पहले क्या लगाना है आपको, हैड, ठीक है। और हैड का के साथ हमेशा क्या लगती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म, याद रखना हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, मतलब जैसे कि वर्ड है लेफ्ट, लीव, लेफ्ट, लेफ्ट, तो लेफ्ट क्या होती है, थर्ड फॉर्म होती है। इसी तरह से जैसे हम कहते हैं ना कम, केम, कम, मतलब थर्ड लाइन लिखनी है हमें, ठीक। तो इसी तरह ये हो जाएगा हमारा after the guest had left, तो जब गेस्ट चले गए थे, आई सिट, सिट का मतलब पास्ट में चल रहा है ना, सिट का सैट हो जाएगा, आई सैट, तो ये सिंपल पास्ट वाला वर्ड लगेगा। एंड टुक सम रेस्ट, तो जो काम पहले हो जाए उसके लिए हमेशा हैड और पास्ट का थर्ड लाइन, वर्ब की थर्ड लाइन, ये सेंटेंस को ज़रूर ध्यान में रखना, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो आगे, अब आ जाओ आप इसके ऊपर। ये जो वर्ब मैंने आपको कराया था ना Subject verb वाले सेंटेंसेस ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इजी भी होता है समझने के लिए। देखो इसमें आपको मैं फिर से रिवाइज करके बता दूँ कि अब देखो जैसे सेंटेंस है नाइदर आइदर इनके बाद हमेशा जो वर्ब होगा वो सिंगुलर ही होगा। और सिंगुलर वर्ब का मतलब यूँ होता है कि उस वर्ब के आगे एस लिखा हो। वर्ब के आगे, नाउन के आगे नहीं, वर्ब के आगे। जैसे कम है तो कम्स हो जाएगा। कम्स का मतलब ये सिंगुलर के लिए आता है, ठीक है। जैसे कि वन, अब देखो one of my teachers, one of my teachers का मतलब एक टीचर की बात करें ना, बहुत सारे टीचरों में से एक टीचर। तो जब एक टीचर है तो कौन सा वर्ड लगाओगे आप? बिलोंग्स। वर्ब के आगे क्या लगा दोगे? एस। तो ये वर्ब क्या बन गया? सिंगुलर बन गया, ठीक है ना। अब जब बहुत सारे लोग हों तो क्या लिखोगे आप? उसमें से एस नहीं लगाओगे, ठीक है। अभी मैं आपको कोई सेंटेंस देखती हूँ जिसमें ये बात आ रही है। अब देखो जैसे ये है the boy, the boy, अब बॉय क्या है? एक है, तो अपीयर्स, ठीक है ना। और अगर होता बॉयज़ तो बॉयज़ अपीयर हो जाता, एस हट जाता अपीयर में से, ठीक है। और जो ये वर्ड होता है जैसे ये बी, बी की जो वर्ब है, बी क्या है? वर्ब है। इसकी जो फॉर्म्स होती हैं वो है is, am, are, is, am और आर, ठीक है। ये है हमारा Subject verb में, बस इतना ही समझना है सब चैप्टर में। और कल जो है नेक्स्ट में एक और वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं कल आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट और कुछ और इम्पोर्टेंट जैसे रीडिंग सेक्शन है और राइटिंग सेक्शन के बारे में बताऊंगी। So enough for this, please अगर आपको समझ में आता है then please like, share and subscribe. Thank you, thank you for watching my video.